धर्मगुरु शंकराचार्य अविमुक्तेश्वरानंद सरस्वती अपनी बेबाक राय के लिए जाने जाते हैं। पिछले दिनों उन्होंने अयोध्या में अधूरे राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा किए जाने पर मोदी सरकार की आलोचना की थी, तो वहीं अब उन्होंने योगी सरकार के हालिया फैसले की भी कड़ी आलोचना की है। तो क्या कहा उन्होंने, देखिए ये रिपोर्ट।
धर्मगुरु शंकराचार्य अविमुक्तेश्वरानंद सरस्वती ने यूपी की योगी सरकार की कड़ी आलोचना की है। बता दें कि कांवड़ यात्रा के मद्देनजर योगी सरकार ने फरमान जारी किया है कि कांवड़ रूट पर तमाम दुकान मालिकों को अपना असली नाम दुकानों के आगे चस्पा करना होगा। इसी को लेकर अब शंकराचार्य ने योगी सरकार को आईना दिखाया है। उन्होंने कहा है कि इस तरह के नियम बना देने से समाज में विद्वेष फैलेगा। हम ये कैसे कह दें कि सरकार का ये फैसला सही है, क्योंकि जब आप हिंदू मुसलमान की भावना तेज करेंगे तब लोगों में भेद पैदा होगा, क्योंकि ऐसा करने से लोग हर चीज को हिंदू मुसलमान के ही नजरिए से देखेंगे और फिर उनके मन में कड़वाहट आएगी और टकराव पैदा होगा।
तो ऐसी परिस्थिति में कांवड़िए जो धार्मिक भावना है उनके अंदर, वो कैसे उनके अंदर आएगी? तो हम समझते हैं कि इस तरह का कानून बनाने से तो विद्वेष फैलेगा। हमारा अपना सोचना है, बहुत से हिंदू इसमें कह सकते हैं कि देखो ये फिर ऐसी बात कर रहे हैं अविमुक्तेश्वरानंद, लेकिन जो सच है वही तो हम कह सकते हैं। आखिर हम कैसे कह दें कि ये सही है? क्यों? क्योंकि मुसलमान की दुकान है, हिंदू नौकर हैं, बनाने वाले सब हिंदू हैं, और मालिक जो है गल्ला पे बैठ करके मालिकाना कर रहा है। अब नाम लिख दिया गया कि ये, और उस दुकान में अब, अब उस दुकान में इसका आर्थिक असर पड़ेगा। आर्थिक असर पड़ेगा तो मालिक क्या करेगा? मालिक की तो दुकान रहेगी लेकिन वो छटनी कर देगा, तो हिंदू, हिंदू छटनी में जाएंगे। फिर दूसरी बात यह है कि अब जब हिंदू मुसलमान की भावना आप तेज करोगे तो अभी मुसलमान मालिक ने हिंदू कारीगर रखे हैं, हिंदू मा, मालिक ने मुसलमान भी कारीगर रखे हैं। अब उनको दोनों के अंदर भेद आ गया। अभी तक तो ये सब बात ध्यान में नहीं थी, यद्यपि जानते थे कि ये मुसलमान है ये हिंदू है, लेकिन इस भावना को अभी बल नहीं था। अब बल आ जाएगा इससे।
शंकराचार्य ने फौरन लिए गए इस फैसले को राजनीति से प्रेरित बताया। उन्होंने आरोप लगाया कि इस फैसले की तरफदारी करने वाले भी राजनीति ही कर रहे हैं। ये बांटो और राज करो की नीति है। साफ है कि bjp जिस हिंदुत्व का चोला पहनकर अपनी राजनीति करती है, अब उसे हिंदुत्व के ध्वजवाहक शंकराचार्य ही खुलकर मोदी और योगी सरकार की कड़ी आलोचना करते हुए नजर आ रहे हैं, जिससे bjp को अब अपने किए का कोई जवाब ही नहीं सूझ रहा है। db live ki report.